Welcome to study watch. Study watch में आपका स्वागत है। A bicycle in good repair, एक साइकिल की अच्छी मरम्मत, ये इस चैप्टर का नाम है। ये चैप्टर ncert के Class 7 की इंग्लिश की बुक honeycomb का ये चैप्टर नंबर 9 है। इसके पहले की जो चैप्टर्स हैं उनका एक्सप्लेनेशन कर दिया गया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पर जाकर के आप देख सकते हैं। तो इस वीडियो में हम इसे एक्सप्लेन करेंगे और इसकी वर्ड मीनिंग भी आपको बताएंगे। वीडियो को लाइक करते चलिएगा, आप लोग थोड़ा लाइक कम करते हैं। चलिए, बिफोर यू रीड, आप पढ़ें इससे पहले। इफ़ यू विश, अगर आप आशा करते हैं, to go on a long bicycle ride, एक लंबी साइकिल की यात्रा पर जाने की। लॉन्ग बाईसाइकिल राइड का मतलब क्या है? साइकिल की सवारी करते हुए दूर तक जाना। तो अगर आप ऐसी इच्छा रखते हैं, the bicycle should be in good condition, तो आपकी जो साइकिल है वो बहुत अच्छी कंडीशन में होनी चाहिए। इफ़ पॉसिबल, अगर संभव हो, an expert mechanic should overhaul it, कि इसे एक अच्छा मैकेनिक इसकी ओवरहॉलिंग करे, इसकी जांच पड़ताल करे कि कहीं इसमें कोई कमी तो नहीं रह गई है। बट लेकिन what happens if the machine, क्या होगा अगर ये मशीन, मशीन का मतलब यहाँ पर क्या है? बाईसाइकिल, कि क्या होगा अगर ये bicycle has a will of its own, कि अपनी ही मनमानी करे। Has a will of its own का मतलब है कि ये नियंत्रण के बाहर हो, आउट ऑफ कंट्रोल हो। एंड और the mechanic knows next to nothing, और जो मैकेनिक है वो बिल्कुल भी इसके बारे में कुछ ना जानता हो, यानी साइकिल रिपेयरिंग के बारे में, मशीन रिपेयरिंग के बारे में ये मैकेनिक कुछ भी ना जानता हो, तब आप क्या करेंगे ऐसी हालत में? चलिए आगे देखते हैं। अ मैन आई न्यू, एक आदमी जिसे मैं जानता हूँ, प्रपोज्ड वन इवनिंग, एक शाम उसने मुझसे कहा या फिर उसने प्रस्ताव रखा। ठीक, यहाँ पर देखिए आई न्यू है, ये पास्ट में है, लेकिन मैं इस स्टोरी को नरेट करने के लिए, इसकी मीनिंग एक्सप्लेन करने के लिए थोड़ा प्रेजेंट में इसका सेंस ले रहा हूँ, जिससे ज़्यादा आपको समझ में आएगा कि एक शाम उसने, वो क्या कहता है, उसने क्या कहा, we should go for a long bicycle ride, हमें एक लंबी बाईसाइकिल की सवारी पर चलना चाहिए, टुगेदर, साथ में, ऑन द फॉलोइंग डे, अगले दिन। उसने कहा कि कल हम एक लंबी साइकिल की सवारी करेंगे। एंड आई एग्रीड, और मैं तैयार हो गया। आई गॉट अप अर्ली, मैं सुबह जल्दी उठा। फॉर मी, मेरे लिए, आई मेड एन एफर्ट, इसके लिए मुझे प्रयास करना पड़ा, यानी मुझे सुबह उठने में दिक्कत होती है, इसके लिए मैंने प्रयास किया। And was pleased with myself, और मैं इससे बहुत खुश था, यानी मैंने सुबह उठ करके उपलब्धि हासिल कर ली, ऐसा कहना चाहता है वो।
He came half an hour late, वो आधे घंटे देरी से आया। I was waiting for him in the garden, मैं उसका इंतज़ार बागीचे में कर रहा था। It was a lovely day, ये बड़ा ही सुंदर, बड़ा ही सुहावना दिन था। He said, उसने कहा, that's a good looking machine of yours, तुम्हारी जो मशीन है, तुम्हारी जो बाईसाइकिल है, वो बड़ी अच्छी कंडीशन में दिख रही है। How does it run, ये चलती कैसे है? ओह like most of them, अरे जैसे सारी साइकिलें चलती हैं वैसे ये भी चलती है। I answered, मैंने जवाब दिया। Easily enough in the morning, सुबह आसानी से चलती है। गोज अ लिटिल स्टिफली, थोड़ा सा टफ हो जाती है, हार्ड हो जाता है इसे चलाना। आफ्टर लंच, लंच के बाद इसे चलाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। He caught hold of it by the front wheel, इसने इसे इसके सामने के पहिए से पकड़ लिया। And the fork and shook it violently, और इसे जोर से हिलाया। I said, मैंने कहा, don't do that, you will hurt it, ऐसा मत करो, इससे इसको नुकसान होगा। I did not see why he should shake it, मैं ये नहीं समझ पा रहा था कि आखिर ये इसे हिला ही क्यों रहा है। It had not done anything to him, इसने उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ा है। बिसाइड्स, इसके अलावा, इफ़ इट वांटेड, अगर शेकिंग, अगर इसे हिलाना ही था, अगर इस हिलाने की ज़रूरत भी थी, झकझोरने की ज़रूरत भी थी साइकिल को, तो I was the proper person to shake it, तो वो मैं ही उचित आदमी था जो ऐसा कर सकता था। I felt much as I should had he started whacking my dog, मुझे ऐसा लगा कि ये उस साइकिल को नहीं, वो मेरे पालतू कुत्ते को हिला रहा है या फिर उसे मार रहा है। वैकिंग का मतलब देखिए बीटिंग, स्ट्राइकिंग, मारना पीटना, यानी वो जो साइकिल थी उसकी, उसे वो अपने पेट की तरह समझता था। He said, उसने कहा, दिस फ्रंट व्हील वॉबल्स, यानी उस आदमी ने कहा जो इसके पास आया था कि इसका जो सामने वाला पहिया है वो डगडग करता है। वॉबल का मतलब होता है डगडग करना, हिलना। यहाँ देखिए इसकी मीनिंग दी है, move unsteadily from side to side, यानी इधर से उधर हिलना। I said, मैंने कहा, it does not if you don't wobble it, नहीं ये वैबलिंग नहीं करता, अगर तुम इसे वैबलिंग ना कराओ तो, अगर तुम इसे नहीं हिलाओगे तो ये नहीं हिलेगा। It didn't wobble, ये हिलता नहीं है। As a matter of fact nothing worth calling a wobble, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जिसे आप ये कह सको कि इसमें वॉबलिंग है, सच तो ये है।
He said, उसने कहा, दिस इज़ डेंजरस, ये खतरनाक है। Have you got a hammer, क्या तुम्हारे पास हथौड़ी है? I ought to have been firm, मुझे थोड़ा सा दृढ़ होना चाहिए था, मुझे थोड़ा सा कड़ापन दिखाना चाहिए था। बट लेकिन आई थॉट, मैंने सोचा, दैट की perhaps he really did know something about the business, मुझे लगा कि वास्तव में हो सकता है शायद ये इस काम के बारे में कुछ जानता हो। बिजनेस का मतलब क्या है? काम। I went to the tool shed, मैं टूल शेड गया, जहाँ पर औजार रखे रहते हैं वहाँ गया। टू सी, ये देखने के लिए, व्हाट आई कुड फाइंड, कि मुझे क्या मिल सकता है वहाँ पर। व्हेन आई केम बैक, जब मैं वापस आया, he was sitting on the ground, वो ज़मीन पर बैठा हुआ था, with the front wheel between his legs, और जो सामने का पहिया था वो उसके टांगों के बीच में था। He was playing with it, वो इसके साथ खेल रहा था। Twiddling it round between his fingers, अपने उंगलियों के बीच में वो उसे नचा रहा था। ट्विडलिंग का मतलब क्या है? देखिए यहाँ पर दिया है turning. The remnant of the machine was lying on the gravel path beside him, और जो बची हुई मशीन के हिस्से थे, रेमिनेंट का मतलब क्या है? बचा हुआ हिस्सा, वो क्या था? Lying on the gravel path, और जो गिट्टियों से बना रास्ता था वहाँ पर उसको उसके बगल में पड़ा हुआ था, बिसाइड हिम, उसके बगल में। I said, मैंने कहा, इट लुक्स टू मी, ये मुझे ऐसा दिखता है, मुझे ऐसा नज़र आता है, एज इफ़, मानो, the bearings were all wrong. उसने कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि इसकी जो बेयरिंग्स है, जो इसकी छोटी-छोटी गोटियां होती हैं, वो चीज़ ख़राब है, उसमें गड़बड़ी है। यह देखिए यहाँ पर है बॉल बेयरिंग्स दिया हुआ है। I said, मैंने कहा, don't you trouble about it any more, तुम इसके बारे में चिंता मत करो। You will make yourself tired, तुम इससे थक जाओगे। Let us put it back and get off, हमें इसे फिर से वापस डाल देना चाहिए वहीं और हमें यहाँ से चलना चाहिए। He said, उसने कहा, we may as well see what is the matter with it, हमें ये देख लेना चाहिए कि आखिर इसमें बात क्या है। नाउ इट इज़ आउट, अब जब ये बाहर निकल ही गई है तो, यानी पहिया बाहर निकल ही गया है, तो अब देख लेते हैं क्या मामला है इसमें। He talked as though it had dropped out by accident, वो ऐसी बात कर रहा था जैसे मानो कि इसका पहिया किसी एक्सीडेंट से बाहर निकल गया हो। Before I could stop him, मैं उसे रोक पाता इससे पहले, he had unscrewed something somewhere, उसने कहीं से कुछ निकाल लिया। अनस्क्रू का मतलब क्या है? स्क्रू को ढीला कर दिया, यानी वो निकल गया। And out roll all over the path some dozen or so little balls, और दर्जनों वहाँ पर लुढ़कने लगे, छोटी-छोटी बॉल्स वो चारों तरफ उस रास्ते में बिखरने लगी, वो निकल गईं।
कैच देम, वो कहता है कैच देम, पकड़ो इन्हें। ही शाउटेड, ज़ोर से उसने चिल्लाते हुए कहा कि पकड़ो। Catch them, we must not lose any of them, इसमें से हमें कुछ भी खोना नहीं है, कुछ भी खोए ना इसमें से। He was quite excited about them, इसको लेकर वो बहुत उत्साहित था, बहुत उत्साह से ये बोल रहा था कि पकड़ो इन्हें। We groveled round for half an hour, हम आधे घंटे तक घुटनों के बल चले। ग्रोवेल्ड का मतलब क्या है, यहाँ पर देखिए मीनिंग दी है, क्रॉल ऑन द ग्राउंड, घुटनों के बल चलना। एंड फाउंड 16, और हमें 16 मिले। ही सेड ही होप्ड, उसने कहा कि मैं आशा करता हूँ कि हमें उम्मीद है, we had got them all, कि हमें सारी इसकी बेरिंग्स मिल गई हैं। बिकॉज, क्योंकि, इफ़ नॉट, अगर ऐसा नहीं होता है, it would make a serious difference to the machine, इससे इस मशीन पर बहुत ही गंभीर असर पड़ेगा अगर हमें पूरी बेरिंग्स नहीं मिलती हैं तो। I put them for safety in my hat, मैंने इसकी सुरक्षा के लिए उसे अपनी टोपी में रख लिया, यानी जो बॉल बेरिंग्स थी उसको उसने बचाने के लिए कि कहीं खो ना जाए उसे अपने हैट में उसने रख लिया। It was not a sensible thing to do, I admit, मैं मानता हूँ कि ये कोई बहुत समझदारी वाला काम नहीं था, हैट में उस बेरिंग्स को रखना। तो देखते हैं अगला क्या है। यह कॉम्प्रिहेंशन चेक, ये सब क्वेश्चन आंसर में कवर किया जाएगा। ये सेकेंड पार्ट है, पहला पार्ट हम लोगों ने देखा। ही देन सेड दैट, फिर उसने कहा कि while he was about it, जब वो इसमें बिजी है, अबाउट का मतलब यहाँ पर क्या है, बिजी, कि जब वो इसमें बिजी है, he would see to the chain for me, क्या वो उसके लिए चेन देखेगा, यानी वो थोड़ा सा चेन देख ले, मैं इसे देख रहा हूँ। एंड एट वंस, और तुरंत ही, began taking off the gear case, और वो तुरंत ही उस गियर केस को निकालने लगा। I did try to dissuade him from that, मैंने उसे ऐसा करने से मना किया, मैंने रोका। डिसवेड का मतलब होता है रोकना, परसुएड का मतलब होता है किसी को मनाना, और डिसवेड का मतलब होता है किसी को मना करना। तो मैंने उसे मना किया। आई टोल्ड हिम, मैंने उसे कहा, what an experience friend of mine, कि एक बार जो उसके एक अनुभवी दोस्त ने उससे कहा था, वंस सेट कहा था, टू मी सोलेमली, उससे बहुत ही गंभीरता से उसके दोस्त ने उसे एक बात बताई थी। क्या बताई थी? If anything goes wrong with your gear case, अगर गियर केस के साथ कोई मामला हो जाए तुम्हारा, सेल द मशीन, उस मशीन को बेच दो, and buy a new one, एक नई खरीद लो। इट कम्स चीपर, ये थोड़ा सस्ती पड़ जाएगी। ये राय किसी अनुभवी दोस्त ने उसे बहुत गंभीरता से दी थी। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ? ही सेड, उसने कहा, people talk like that who understand nothing about machines, जो लोग मशीन के बारे में कुछ नहीं जानते वो ऐसी ही बातें करते हैं।
Nothing is easier than taking off a gear case. Gear case निकालने से आसान कुछ भी नहीं है। I had to confess, मुझे ये बात माननी पड़ी, he was right, कि वो सही था। In less than five minutes, पाँच मिनट से कम में, he had the gear case in two pieces, उसने उस गियर केस के दो हिस्से कर दिए, दो टुकड़े कर दिए। लाइंग ऑन द पाथ, जो उस रास्ते पे पड़े थे, and was grovelling for screws, और वो घुटनों के बल पेंच को ढूंढ रहा था। He said it it was always a mystery, उसने कहा कि ये उसके लिए हमेशा एक रहस्य सा है। टू हिम, उसके लिए, द वे स्क्रूज डिसअपियर्ड, जिस तरह से ये पेंच गायब हो जाते हैं उसके लिए ये बिल्कुल रहस्य की तरह ही रहा है, यानी अब उसका पेंच भी खो गया, अब और मुसीबत बढ़ गई। The common sense continue to whisper to me, जो मेरा कॉमन सेंस था, जो मेरे अंतरात्मा की आवाज़ थी, वो मुझे बराबर मेरे कान में कह जा रही थी। विस्पर का मतलब होता है खुसफुसाना, तो यानी वो उससे कह रही थी, क्या कह रही थी? Stop him before he does any more mischief, उसे रोको इससे पहले कि वो और बड़ी शरारत करे, उसको रोको। You have a right to protect your own property, तुम्हें अधिकार है कि तुम अपनी संपत्ति की खुद सुरक्षा करो। From the ravages of a lunatic, किसी पागल के नुकसान से। कोई पागल नुकसान करे तुम्हारी प्रॉपर्टी का, तुम्हें उसे बचाने का पूरा अधिकार है। Take him by the scruff of the neck, collar खींच करके, कॉलर पकड़ करके उससे लो। And kick him out of the gate, और उसे धक्के मारकर दरवाजे से बाहर निकाल दो। बट लेकिन I am weak, लेकिन मैं कमज़ोर पड़ जाता हूँ। When it comes to hurting other people's feeling, जब किसी दूसरे आदमी की भावनाओं को ठेस पहुँचाने की बात आती है तो मैं थोड़ा कमज़ोर पड़ जाता हूँ। And I let him muddle on, और मैंने उसे इससे छेड़खानी करने दी, उसे मैंने इसे खोलने दिया। He gave up looking for the rest of the screws, जो बचे हुए पेंच थे उसे ढूंढना उसने बंद कर दिया। ठीक, लुक फॉर का मतलब ढूंढना, गेव अप छोड़ दिया उसने, बंद कर दिया। He said, उसने कहा, screws had a knack of turning up when you least expected them. उसने कहा कि जो स्क्रूज होते हैं उनमें एक अजीब सी कला होती है, वो कहीं से भी आ जाते हैं जब आप बिल्कुल उम्मीद नहीं करते कि अब ये मिलेंगे, वो जाने कहाँ से कहीं से भी चले आते हैं। ये कला उनके अंदर होती है। एंड that now, अब वो he would see to the chain, अब वो उस चेन को देखेगा, अब उस चेन की मरम्मत वो करेगा।
ही टाइटेंड इट, उसने इसे एकदम टाइट कर दिया, till it would not move, इतना टाइट किया कि अब वो बिल्कुल हिल भी नहीं पा रही थी। नेक्स्ट ही लूज्ड इट, फिर उसने इसे ढीला कर दिया, until it was twice as loose as it was before, उससे दुगना ढीली हो गई जितना ये पहले थी। देन फिर ही सेड, फिर उसने कहा, we had better think about getting the front wheel back into its place again. अब हमारे लिए बेहतर होगा कि हम जो इसका सामने वाला पहिया है उसे हम इसे लगा दें। अब उसने ऐसा कहा कि हमारे लिए यही ठीक होगा कि अब हम इसे फिर से सामने वाला पहिया लगा दें। I held the fork open, मैंने उस फॉर्क को पकड़ा, and he worried with the wheel, फिर उसे उस पहिए की चिंता होने लगी। At the end of ten minutes, दस मिनट के अंत में यानी दस मिनट बाद, आई सजेस्टेड, मैंने उसे राय दी, he should hold the fork, कि वो इस फॉर्क को पकड़े, उस चिमटे को पकड़े, एंड दैट, और फिर I should handle the wheel, और मैं इस पहिए को देखूं। एंड वी चेंज प्लेसेस, फिर हमने अपना अपना स्थान बदला। एट लेंथ, अंत में, we did get the thing into position, हमने चीज़ों को उसकी स्थिति में कर दिया, पोजीशन में कर दिया। And the moment it was in position, जैसे ही ये सारी चीज़ें स्थिति में आई, पोजीशन में आई, ही बर्स्ट आउट लाफिंग, वो ज़ोर ज़ोर से हंसने लगा। I said what's the joke, मैंने कहा ये क्या मजाक है। ही सेड, उसने कहा, well I am an ass, मैं एक गधा हूँ। It was the first thing, यही वो पहली चीज़ थी, ही हैड सेड दैट, जो उसने कहा, मेड मी रिस्पेक्ट हिम, जिससे मेरे मन में उसके लिए सम्मान आया। यही वो पहली चीज़ थी जो सुनकर मुझे उसके मन में सम्मान आया। वो क्या थी? I asked him what had led him to the discovery, कि तुम इस खोज तक कैसे पहुंचे, तुम्हें इस खोज तक किसने पहुंचाया जो तुम्हें ये ज्ञान प्राप्त हुआ कि तुम गधे हो। ही सेड, उसने कहा, we have forgotten the balls, हम बॉल्स भूल गए, हम बेरिंग्स भूल गए। I looked for my hat, मैंने अपनी टोपी ढूंढी। It was lying topsy turvy in the middle of the path, ये उल्टा करके रास्ते में पड़ी हुई थी। टॉप्सी टर्वी का मतलब होता है अपसाइड डाउन, उल्टा। He was of a cheerful disposition, वो खुश था, वो खुशी के मूड में था। ही सेड, उसने कहा, well we must put back all we can find, जो भी हमें मिले हम इसे वापस डाल देते हैं, एंड ट्रस्ट टू प्रोविडेंस, और फिर भाग्य के भरोसे छोड़ देते हैं, जो भी होगा देखा जाएगा, जो भी बेरिंग्स मिले इसमें डाल दो, फिर देखा जाएगा।
We found eleven हमें ग्यारह बेयरिंग्स मिली। We fix six on one side हमने छः एक साइड में लगाए and five on the other और दूसरे साइड में पाँच। And half an hour later आधे घंटे बाद the wheel was in its place again और वो पहिया अपने स्थान पर फिर से आ गया। It need hardly be added that मुश्किल से ही ये कहने की ज़रूरत थी, यानी ये कहा जा सकता था it really did wobble now कि अब इसमें कोई भी डगमगाहट बची हुई है, अब ये ज़रा सा भी हिलता है। A child might have noticed it एक बच्चा भी इसे देख सकता है। He said उसने कहा it would do for the present इससे अभी के लिए काम चल जाएगा, बाद में देखेंगे। I said मैंने कहा वॉचिंग यू डू दिस इस तरह तुम्हें काम करते देखना is of real use to me मेरा यही असली मकसद है। It is not only your skill that fascinates me ये तुम्हारी सिर्फ़ दक्षता ही नहीं है जो मुझे आकर्षित करती है। It is your cheery confidence ये तुम्हारा खुश रहकर काम करने का जो कॉन्फिडेंस है वो इन योर सेल्फ जो तुम्हें है। योर इनएक्सप्लिकेबल होपफुलनेस और जो तुम्हारी न बयान करने वाली, न बता पाने वाली ये जो हमेशा आशा है, यानी ये तुम्हारा कॉन्फिडेंस है दैट डज मी गुड ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। दस इनकरेज इस बात से और उत्साहित होकर ही सेट टू वर्क वो काम करने लगा to refix the gear case gear case को फिर से लगाने के लिए। He stood the bicycle against the house उसने घर की दीवार पर बाईसाइकिल को रोका and worked from the off side फिर वो दूसरे साइड से काम करने लगा। Then he stood it against a tree फिर इसने इसे एक पेड़ पर टिका लिया and work from on side फिर ये दूसरी तरफ़ से काम करने लगा, यानी लेफ़्ट और राइट हम कह सकते हैं। Then I held it for him फिर मैंने इसे पकड़ा उसको काम करने के लिए। While he lay on the ground with his head जब वो अपने सर से लेटा हुआ था ज़मीन पर रख करके बिटवीन द व्हील्स पहियों के बीच में and worked at it from below और ये नीचे से काम कर रहा था and dropped oil upon himself फिर उसने अपने ऊपर तेल गिरा लिया, जो गियर केस में तेल होता है ऑयल होता है, वो उसके ऊपर गिर पड़ा जब वो नीचे से काम कर रहा था तो।
देन फिर he took it away from me फिर ये मुझसे दूर ले गया साइकिल को and doubled himself across it फिर इसने अपने आप को मोड़ा till he lost his balance जब तक कि वो अपना बैलेंस नहीं खो गया and slid over on his head और अपने सिर के बल वो नीचे गिरा। देन फिर ही लॉस्ट हिज टेम्पर फिर उसे गुस्सा आ गया, वो अपना टेम्पर खो बैठा and tried bullying the thing फिर वो चीज़ों को धक्का मुक्की करने लगा, उनसे लड़ने लगा। The bicycle I was glad to see मुझे देख कर के खुशी हो रही थी। शोड स्पिरिट वो जो स्पिरिट जो जोश वो दिखा रहा था and the subsequent proceedings degenerated into little else than a rough and tumble fight. और इस तरह की जो बात की जो प्रोसीडिंग्स हुई, जो बात की घटनाएँ हुई, वो थोड़ा कम हो गई और वो एक लड़ाई झगड़े में बदल गई between him and the machine उस मशीन और उस आदमी के बीच में। वन मोमेंट एक क्षण the bicycle would be on the gravel path एक क्षण के लिए वो बाईसाइकिल रास्ते पर होती and he on the top of it और ये इसके ऊपर होता। द नेक्स्ट अगले क्षण the position would be reverse और ये स्थिति बदल जाती, यानी वो ग्रेवल पाथ पर होता और साइकिल उसके ऊपर होती। ऐसा हो रहा था, यानी वो उसने अब उस साइकिल के साथ झगड़ा भी शुरू कर दिया था। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। He on the gravel path the bicycle on him जैसा मैंने अभी आपको बताया कि वो ग्रेवल पाथ पर होता और साइकिल इसके ऊपर। Now he would be standing flushed with victory फिर वो खड़ा हो गया जीत का जोश दिखाते हुए। The bicycle firmly fixed between his legs और बड़ी ही दृढ़ता से साइकिल उसके टांगों के बीच में जमी रहती। But his triumph would be short lived लेकिन जो उसकी जीत थी वो थोड़ी देर ही चलती। बाय अ सडन अचानक ही quick movement it would free itself जल्दी ही वो साइकिल अपने आप को आज़ाद कर लेती, छुड़ा लेती उससे एंड और टर्निंग अपॉन हिम फिर वो उसके ऊपर टूट पड़ती। Hit him sharply over his head फिर अपने सिर से वो उसे ज़ोर से मारती। With one of its handles अपने हैंडल से, अपने हैंडल से उसके सिर पे ज़ोर से मारती। यानी एक बार ऐसा लगता कि वो जीता, फिर दोबारा वो वापसी करती वो साइकिल, वो उससे टकराती, उसको अपने हैंडल से उसके सर पे मारती। तो इस तरह का खेल वो आदमी कर रहा था। ठीक, चलिए देखते हैं आगे।
At a quarter to one, एक बजकर पैंतालीस मिनट पर। क्वार्टर टू वन का मतलब क्या है? बारह पैंतालीस। डर्टी एंड डिशवेल्ड, बहुत ही गंदा और मैला कुचैला। कट एंड ब्लीडिंग, जिसे कट लगा था और खून निकल रहा था। He said, उसने कहा, I think that will do, मुझे लगता है कि काम हो जाएगा, इससे काम चल जाएगा। And rose and wiped his brow, वो उठा और उसने अपनी भाव पोछी। The bicycle looked as if it also had had enough of it, वो साइकिल भी ऐसी नज़र आ रही थी कि वो भी ऐसा करते करते थक गई। Which had received most punishment, किसे ज़्यादा सज़ा मिली थी। It would have been difficult to say, इसे कहना कठिन था। I took him into the back kitchen, मैं उसे बैक किचन में ले गया पीछे से। वेयर, जहाँ, so far as was possible, जहाँ तक संभव हो पाया, ही क्लीन्ड हिमसेल्फ, उसने अपने आप को साफ किया। Then I sent him home, फिर मैंने उसे घर भेज दिया। तो जीरोम के जीरोम की ये बहुत ही कॉमिकल स्टोरी थी जिसमें ये बताया गया था कि कैसे उसका दोस्त आता है और उसकी साइकिल जो अच्छी कंडीशन में थी उससे वो छेड़खानी करके धीरे धीरे बिल्कुल वो उसे बेकार कर देता है, बिल्कुल ख़राब कर देता है। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा। आप लोग थोड़ा लाइक कम करते हैं और शेयर कम करते हैं, इस वजह से आपको रेगुलर वीडियोस नहीं मिल पाती। अगर आप रेगुलर वीडियोस चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में।